हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माइन चैनल गोपाल क्रेटीपार पहले मैं आप सब को धन्यवाद दूँगा कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं लाइक कर रहे हैं कुछ कमेंट भी हा रहा है तो मुझे आगे की सोचने में बहुत अच्छा भी लग रहा है और जो आज मेरेश चैनल को देख रहे हूं आप सबको भी नमस्टार मैं आशा करता हूं कि आप सबसे बड़ी बात है मैं आपको बताने चाहता हूं आप जो मेरा काम है गोपल क्रेटिफ आर्ट चैनल के थ्रोग में मैं स्ट्रोव में कुछ काम कुछ आर्टवर किया हूं तो उनमें से एक आर्टवर के स्ट्रोव ऑक्टपॉस स्ट्रोव ऑक्टपॉस जो एसा मैंने सोच में आया कि मैं वह स्कॉपजा में तीन पार्ट को गोर से देखा तीन पार्ट क्या है पहले पहला पार्ट है कॉंसेट कॉंसेट जो है तो मैं सोचने का अंदाजा है मैं ऐलों आप अब अच्छे कंसेट को लेना है कि क्योंकि शोचने का जो अंदाजा है मैं गोga य सब बताऊंगे अगर अपा अच्छा लगे तो कमेंट करना क्योंकि पहले जो है वैंदे इस ट्रॉस क गछर में मैं ना कॉंसेट जो है शीमबल अउप्टोबस शीमबल अफो अप्टोबस ए फ्लेक्सिबिलेटी मतलब आज के टाइम में जो जो 2 हुच जो इन्षान को जीना उन तो जीने के लिए कोई कुछ भी करता है कोई किस हद तक भी जाता है पर बात यह है कि कुछ भी हो जाए कि अभी जो पेंडमिक टाइम चल रहा है वो टाइम हो या साइक्लों हो या कुछ भी कि सब में सब हमारे लिए प्रकुरूती जैसे जैसे हमें सर्भाइब करने में मजबूर करेगा हमें सब को उसी हिसाब से चलना है नहीं तो सब इनकी टाइम आगे निकर जाएगा और हम पीछे छोड़ जाएगे जो सिंबल ऑफ जो ऑक्टोपोस में जो फ्लेक्सिबिलिटी की बात होती है तो फ्लेक्सिबिलिटी यह होता है कि कोई भी हालात में हम सब को रहना है टिक के रहना है तो उसी हिसाब से मेरा जो स्कॉल्चर है बोस्ट्रो में क्यूं है क्योंकि मेरा दूसरा पार्ट है मेड और तिसरा पाड़ जो है फॉप मीडियम में स्ट्रोव लेना कि जो मैं फार्मिंग घर से विलंग करता हूं मैंना तो फार्मिंग से बहुत रिलेस्टन है फिर भी मैंना का मतलब यह था कि कोई भी फार्मर हो कुछ भी करे तो वो क्या करता है कि जो आवने जो सोसे अपने जो काम है बोंगा को पहले ठेक ठाक करता है उससे जो को निकलता में तो उसमें जो श्रो निकलता है उसको क्या करते हैं कहीं पर भैक देते हैं कोई-कोई लेकर गाय भी देते हैं और कोई-कोई भी उसको अलग उस फार्मिंग में भी इस्टोल करते हैं लगाते हैं फिर हमारा जो सोच है मैं फार्मर फार्मली से बिलेंग करता हूं प्लस मैं भी बहुत सारे जो ट्राडिशनल इमेज मेकर हैं उनसे मिला हूं और वो भी पहले जब कोई भी भावान की मुर्ति बनाते हैं कि बनाने से पहने क्या करते की बना स्ट्राउ को आरमिसर की तो कि रोज से यूज की जो यूज करते फहरे वो आरमिसर बनाते पहला थे इंद और उसके आपर cringe待 कि झाल ददे पर कि दो कि यू फन उसके यूज अगर एक चीज में वह व्यूटीनेस है तो अभी मिट्टी डालने से क्या हुआ कि इसके ब्यूटीनेस खतम हो गया फिर मैं उसको सोचा नहीं मैं कुछ ऐसे काम करूं जैसे कि कोई भी मिट्टी नहीं लगानी है और मुझे वह सारे काम करना जैसे कि पूरा श्ट्रॉप और एक बात है जो है फार्मर को इंडिगेट करता है अभी जादा तर में देखता हूं सोचियल इस्वी ऐसे होता है कि कोई भी तैल रेट बढ़ गया कोई भी प्रॉब्लम आया तो पॉलिटीसियान सब गया कि वह निशाना करते क्योंकि तेल की भाहों बढ़ गया तो खे श्क्राइटी करने वाले ऐसा इसे बहुत थुपर यह बोलता या नहीं वह नहीं देखते हैं ऐसे के नहीं केवल जो टेल काशासी यान के फार्मर के साथ सारे लोग रोज करते हैं और जब रोड़ पर आना पड़ता है ना तो फार्मर को लेक्शाथे ताम मेरा खाया कि मै जो एक पर दूसरी है काम दूसरा जो एक ज़ूरा आज लिए फॉर्म लेता हूं यूरा प्राव में अपने स्ट्रॉच हिसां से मोटिबेट कर सकता हूं हों में कर सकता है क्योंकि सप्रामें एक होता है जैसे कि मोटा से पतला हो सकता है एक और मुझे बन जाता है पहले ज्यान देना है कि स्ट्रोव को हम यूज करें तो कैसे करें ट्राइशनल इमेजमेकर क्या करते हैं कि अपने स्ट्रोव को धागे में बान बान लपट लपट केस्पना दे तो मैं वह टेक्नीक को यूज किया अब मैं जो यह सक्टर है सक्टर को मैं थोड़ा अलाग करने की कोशिश किया जैसे कि वह इंस्टलेशन हो सके ग्रेटिव जो प्रेटिवनेस दीखे सबको अब अब